हेलो फ्रेंड्स, खाना पकाना बाई zebi zubair में आप सबका इस्तकबाल है। मेरी एक सब्सक्राइबर सैमी ने मुझसे फरमाइश की है कि मैं उन्हें tunde style paratha की रेसिपी शेयर करूं, तो उन्हीं की रिक्वेस्ट पर मैं आप सबके लिए लेकर आई हूं मुगलई पराठे की रेसिपी, जिसे आप उल्टे तवे का पराठा भी कह सकते हैं, Lucknowi paratha भी बोल सकते हैं। नाम कुछ भी दीजिए, खाने में बहुत ही लाजवाब होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पराठे के लिए सबसे पहले हमें एक गहरे बोल में लेना है दो कप मैदा। मैदे में डाल देंगे सोक्ड ज़ाफ़रान, हाफ टी स्पून छोटी इलायची का पाउडर खुशबू के लिए। यहाँ मैंने लिया है वन फोर्थ कप सूजी, जिसे मैंने पंद्रह मिनट पहले भिगा लिया था। हाफ टी स्पून नमक, वन टीस्पून चीनी का पाउडर, टू टेबल स्पून देसी घी। इन सारी चीज़ों को आप मिक्स कर लीजिए। मैदे के साथ सारी चीज़ें अच्छी तरह मिक्स हो जानी चाहिए। इस तरह क्रम्ब्स जैसा टेक्सचर आना चाहिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून केवड़ा वाटर और वन टीस्पून रोज वाटर। अब आप इसको दूध के साथ गूंध लीजिए। पानी का इस्तेमाल हमें नहीं करना है और आटा हमें मुलायम गूंधना है, तो थोड़ा थोड़ा दूध मिक्स करते जाइए। दूध आप हल्का वार्म ले सकते हैं, पर बहुत गर्म या बहुत ठंडा मत लीजिएगा। कम से कम आपको आठ मिनट तक इस तरह आटे को गूंधना है, उसके साथ कुश्ती लड़नी है। जितना मुलायम आटा गूंधेगा उतना ही अच्छा paratha तैयार होगा, सॉफ्ट paratha तैयार होगा। ज़ाफ़रान की वजह से आटे का कलर जो है वो थोड़ा थोड़ा येलोइश टच पर आ रहा है। देखिए, आटा गूंधने के बाद इसके ऊपर आप थोड़ा घी लगा करके इसको बीस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ दीजिए। इसको ढक दीजिएगा ऊपर से, या किसी मलमल के कपड़े से ढक दीजिएगा आटे को, तो आटा सॉफ्ट रहेगा। बीस मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि आटा और मुलायम हो गया है। अब आपको छोटी छोटी सी लोइयां लेनी है। इस तरह लोई लेकर उसको लंबाई में थोड़ा रोल कर लीजिए और देसी घी लगा करके मोड़ कर दोबारा से एक लोई बना लीजिए, फोल्ड कर लीजिए। इस तरह लोई बना के अब आपको इसे बेलना है। ऊपर से सूखा आटा डाल करके बेलिएगा तो बेलने में आसानी रहेगी।
paratha बहुत मोटा मत रखिएगा, वरना सिकने में दिक्कत होगी और खाने में भी अच्छा नहीं लगेगा। जितना बड़ा आपका तवा है उस, उस हिसाब से paratha बेलिए। ये देखिए, इस तरह आपको इतना पतला paratha बेलना है। अब यहाँ पर गैस पर मैंने रखा है लोहे की कढ़ाई। सबके पास उल्टा तवा तो नहीं होता है, पर कढ़ाई सभी के पास होती है। तो इस तरह कढ़ाई को उल्टा करके आप गैस के ऊपर रख दीजिए और एक मलमल के कपड़े के अंदर किसी भी तौलिए को रखकर उसको बांध लीजिए, जिससे हमें पराठे को सेकना है। जब कढ़ाई गर्म हो जाएगी तो हम उस पर घी लगाकर एक बार उसे चिकना कर लेंगे कि paratha चिपके नहीं। और अब थोड़ा सा आप पराठे को एक बार बड़ा कर लीजिए, फिर तवे पर डालिए। जब एक तरफ सिक जाएगा तो हम इसे पलट लेंगे और पलट करके घी लगाएंगे। घी लगा घी लगा हुआ साइड दोबारा से फिर हम तवे की तरफ रखेंगे और जो ये हमने टॉवेल वाला कपड़ा बनाया है उससे दबाते हुए हमें पराठे को सेकना है। ख्याल आपको ये रखना है कि आप paratha किनारे से सेकें, ना कि बीच से, क्योंकि अगर आप paratha बीच से सेकेंगे तो paratha टाइट हो जाएगा, कड़ा हो जाएगा, फिर वो मुलायमियत उसकी खत्म हो जाएगी। तो आपको साइड से ही पराठे को सेकना है, क्योंकि साइड ही कच्ची रहती है ज़्यादा। जब दोनों तरफ से paratha अच्छी तरह सिक जाए तो उसे उतार लीजिए और बाकी पराठों को भी इसी तरीके से आप बना लीजिए। तो ये लीजिए, बनकर तैयार है mughlai paratha. इसे कबाब के साथ सर्व कीजिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपका paratha कैसा बना। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें कि मेरी नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अल्लाह हाफिज़।